Hello friends, welcome to my channel. I am Akanksha Agrahari. आज मैं आपको जीएस दृष्टि की भारतीय राजव्यवस्था के फर्स्ट पार्ट पढ़ाने जा रही हूँ और भी इसके कई पार्ट्स आएंगे। इसकी खास बात यह है कि इसमें चित्रात्मक प्रस्तुति की गई है, मीन्स सभी टॉपिक को बहुत ही अच्छे से चित्र के माध्यम से और रे डायग्राम के माध्यम से कवर किया गया है। अगर आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप इस सीरीज को अवश्य देख कर जाएँ, इससे आपको निश्चय लाभ होगा। देखिए, मैं इससे पहले आपके लिए इकोनॉमिक्स की सीरीज लाई थी और साइंस में मैंने आप लोगों के लिए बायोलॉजी की लाई थी, जो कि ये दोनों सीरीज समाप्त हो चुकी है। अगर आपने मेरा वो लेक्चर नहीं देखा है तो आप वो लेक्चर मेरा देख सकते हैं। देखिए, जो इकोनॉमिक्स के हैं हमारे पार्ट्स, वो 15 पार्ट्स हैं और बहुत ही छोटे-छोटे वीडियो बने हैं। मीन्स अगर आप 1.5 स्पीड में देखते हैं तो आपका जो वीडियो पूरी इकोनॉमिक्स मैंने उसमें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके बताया। अगर कोई भी पहले भी इकोनॉमिक्स की क्लास नहीं लिया है, अगर वो लेक्चर ले लेगा तो उसका पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो आप 1.5 स्पीड में करके आप उसे देख सकते हैं, यानी कि छः आठ छः से सात घंटे में आप पूरी इकोनॉमिक्स पढ़ सकते हैं। मीन्स कहने का मतलब है कि आप इसको रिवीजन के तौर पर एक बार आप जरूर देखिएगा, आप जब देखेंगे तो आपको इससे निश्चय लाभ होगा, ठीक है। और मैंने बायोलॉजी के बारह लेक्चर हैं, बायोलॉजी के जो मैंने लिया है वो बारह लेक्चर हैं और वो भी आप सात से आठ घंटे में पूरी बायोलॉजी कवर कर लेंगे, ठीक है। 1.5 स्पीड करके आप देख लेंगे तो पूरी बायोलॉजी कवर हो जाएगी, ठीक है। अगर आपने मेरा वो दोनों सीरीज नहीं देखी है तो जरूर देख लीजिएगा। और हाँ, आज से मैं ज्योग्राफी भी स्टार्ट कर दी हूँ, इंडियन ज्योग्राफी भी स्टार्ट कर दे रही हूँ और साथ में मैं POLITY ले के चल रही हूँ, ठीक है। इस मंथ मेरा टारगेट यही रहेगा, ज्योग्राफी और इंडियन POLITY। और हाँ, जो मैंने वो पहले सीरीज करा चुकी हूँ तो मैं उससे कुछ टॉपिक से लेकर आऊँगी, उसके क्वेश्चन भी जो मुझे लगेंगे इंपॉर्टेंट टॉपिक से, वो ज़रूर मैं उसके क्वेश्चन लेकर आपके सामने लाऊंगी, ठीक है। ओके, आइए स्टार्ट करते हैं अपने कोटेशन से। देखिए, ये कोटेशन है स्वामी विवेकानंद जी के हैं। आइए देखते हैं इनके अनुसार क्या है। देखिए, अपना जीवन एक लक्ष्य पर निर्धारित करो, अपने पूरे शरीर को उस पर उस एक लक्ष्य से भर दो और हर दूसरे विचार को अपनी ज़िंदगी से निकाल दो, यही सफलता की कुंजी है। मीन्स कहने का मतलब ये है कि आप अपने अपने लाइफ में कोई एक गोल सेट करो, ये टारगेट सेट करो और हाँ, उस पर आप पूरी जी जान से मेहनत करिए, पूरी उसमें ताकत लगा दीजिए। कहने का मतलब आप उसमें अपना पूरा हंड्रेड परसेंट दीजिए, हंड्रेड परसेंट दीजिए। और हाँ, कुछ भी आपको आ रहा है दूसरे विचार, वो सब आप छोड़ दीजिए कि मुझे एसएससी की तैयारी कर लें या बैंक की तैयारी कर लें, आपको कुछ भी करना है आप सिर्फ एक ही चीज़ पर फोकस करिए, एक ही एग्जाम पर फोकस करिए, ठीक है। और आप खुद देखेंगे जब कोई चीज़ आप एक बार पढ़ते हैं, एक ही चीज़ पढ़ते हैं, उसी पर आप फुल कंसंट्रेशन होकर चीज़ों को पढ़ते हैं और उसी के अनुसार अपनी प्लानिंग करते हैं तो आपको जरूर सफलता मिलती है, ठीक है। लेकिन क्या होते हैं, कई स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो तैयारी करते हैं UPPSC की, वो क्या सोचते हैं कि मैं पीसीएस भी दे लूँ, मैं मैं पीसीएस भी दे लूँ और मैं अपना आरओ एआरओ एग्जाम भी दे लूँ। हाँ ठीक है, वो दे सकते हैं। क्यों? क्योंकि क्या है, वो जो पीसीएस तैयारी कर रहे हैं वो क्या है, उसका जो सिलेबस है सेम है, सिलेबस आरओ एआरओ का वो सेम वो कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई स्टूडेंट ये चाहे कि मैं बैंक का हूँ, मैं आरओ एआरओ तैयारी कर लूँ, तो उसको जो सफलता जो मिलने थोड़ा देरी हो जाएगी, मिलेगी जरूर अगर वो अपने प्रति ईमानदार है, अपने मेहनत प्रति ईमानदार है, तो उसे सफलता एक दिन जरूर मिलेगी, ठीक है। तो एक अपने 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 लाइफ में एक लक्ष्य निर्धारित करो और उसी पर फोकस करो, तो आप देखेंगे आपको जरूर सफलता मिलती है, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, आइए स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर से। ओके, आज का टॉपिक है भारत का संवैधानिक विकास। देखिए ये जो टॉपिक है इससे जरूर क्वेश्चन बनते हैं, थोड़ा सा आपको ये हिस्ट्री में जाना पड़ेगा, ठीक है। मीन्स कहने का मतलब ये है कि आप इसे हिस्ट्री में भी पढ़ेंगे भारत का संवैधानिक विकास और POLITY में भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो मैं आपको इसमें बता दे रही हूँ, ठीक है। देखिए इसमें हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे, देखिए इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन हेतु प्रमुख ब्रिटिश संसदीय अधिनियम, जिसमें हम पढ़ेंगे रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, ब्रिटिश इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी, चार्टर एक्ट सत्रह सौ छियासी, चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह। देखिए अठारह सौ तेरह में क्या हुआ था, हाँ बताइए, ये सब हम डिटेल में अभी पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए जो रेगुलेटिंग एक्ट के तहत ही सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी, याद रखिएगा कई बार क्वेश्चन इससे बना हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्या पढ़ेंगे, चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस में। देखिए जो अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट था इसमें क्या हुआ था, इसमें जो चीन और चीन और चाय के साथ जो व्यापार के लिए इसमें 20 वर्ष के लिए छूट दे दी गई थी, ठीक है, और सभी एकाधिकार को समाप्त कर दिए गए थे। लेकिन जो अठारह सौ तैंतीस में चीन और चाइना के साथ जो व्यापार था इसकी भी छूट थी, वो भी इसमें समाप्त कर दिया गया, ठीक है। यही सब हम देखेंगे। फिर क्या पढ़ेंगे, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन का, ठीक है। देखिए जो संविधान को जो, जो निर्माण है ये क्षणिक नहीं है कि ऐसे किसी ने कहा बन गए, नहीं, इसका एक अपना एक विकास, विकास है, एक क्रमिक विकास का ही ये परिणाम है, ठीक है। देखो क्या है, भारतीय संविधान का निर्माण क्षणिक नहीं अपितु क्रमिक विकास का परिणाम है, परिणाम है। ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में विभिन्न अधिनियमों के माध्यम से सरकार एवं प्रशासन की विविध रूपरेखा निर्माण निर्मित की गई, जिसका भारतीय संविधान एवं लोकतंत्र पर गहरा प्रभाव पड़ा। भारत के संवैधानिक विकास को शासन की प्रगति के आधार पर दो भागों में बांटा जा सकता है, जिसमें हमने प्रथम भाग अभी हमने क्या देखा है, प्रथम भाग क्या है, ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन हेतु पारित प्रमुख ब्रिटिश संसदीय अधिनियम, जिसमें हमने अभी देख लिया रेगुलेटिंग एक्ट, ब्रिटिश इंडिया एक्ट, ठीक है। दूसरा हमने क्या देखा है, ब्रिटिश ताज के शासनाधीन पारित अधिनियम, मीन्स जो अब शासन है वो ब्रिटिश ताज के अधीन हो गई है, ठीक है। इसमें हम क्या देखेंगे, भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन, भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ, भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे, भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ, इसको बोलते हैं मार्ले मिंटो सुधार। इसी में, इसी, इसी अधिनियम में पहली बार, पहली बार इसमें क्या हुआ था, सांप्रदायिक निर्वाचन, नि, निर्वाचन को शामिल किया गया था। कई बार पूछा गया है, मीन्स कहने का मतलब यह है कि इसका पृथक निर्वाचन को इंक्लूड कर दिया गया है, जिसमें मुसलमानों के लिए अलग कर दिया गया, ठीक है। फिर क्या आया, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस को, जिसको बोलते हैं मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड सुधार। क्या बोलते हैं, मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड सुधार। इसमें क्या हुआ था, इसमें क्या हुआ था, इसमें प्रांतों में द्वैत शासन लागू कर दी गई थी, प्रांतों में जो द्वैत शासन प्रणाली लागू कर दी गई थी। फिर हम क्या पढ़ेंगे, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, इसमें क्या किया गया था, प्रांतों में द्वैत शासन समाप्त करके केंद्र में द्वैत शासन लग गया था, जो मैं बता रही हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अभी हम लोग डिटेल में देखेंगे। फिर क्या पढ़ेंगे, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, ठीक है। अब आइए हम लोग एक एक करके डिटेल में पढ़ते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर में। देखिए ये क्यों आया था, ठीक है, ये क्या, इसका जो उद्देश्य था, क्या था इसका उद्देश्य? कंपनी में व्याप्त भ्रष्टाचार, कुशासन को दूर करना। ठीक है, जो कंपनी में भ्रष्टाचार है और कुशासन को, ये सबको दूर करना इसका उद्देश्य था। इसका जो प्रमुख प्रावधान है, इसमें क्या कर दिया गया है, जो बंगाल के गवर्नर को, जो बंगाल के गवर्नर को उसको बना दिए गए हैं, उनको गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना दिए गए हैं। जिसमें पूछ लिया जाता है कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल किसे कहा जाता है? वारेन हेस्टिंग को। वारेन हेस्टिंग को बंगाल का पहला गवर्नर जनरल बना दिया गया है। ठीक है, देखिए बंगाल के गवर्नर को क्या बना दिया गया है? गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कहा गया है। ठीक है, और कौन है पहला? वारेन हेस्टिंग। ठीक है, याद रखिएगा। और देखिए इसके प्रमुख प्रावधान क्या है, इसी के तहत, इसी रेगुलेटिंग एक्ट के तहत सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी। ठीक है, जिसमें जो मुख्य न्यायाधीश थे एलिजा इम्पे थे। एलिजा इम्पे कुछ ऐसे याद कर लीजिए, ठीक ना, कि एलिजा इम्पे ये मुख्य न्यायाधीश थे। जो अन्य न्यायाधीश थे हाइड, चैम्बर्स और लिमिस्टर। कौन कौन से थे अन्य न्यायाधीश? हाइड, चैम्बर्स, लिमिस्टर। आप ऐसे याद कर सकते हैं कि चैम्बर्स में, चैम्बर्स में लिम मिलकर क्या खेल रहे थे, हैं? हाइड हाइड का गेम खेल रहे थे, कुछ ऐसे आप याद कर लीजिएगा। ठीक है, और इसमें क्या किया गया था, इसको जो किया गया था बंगाल प्रेसिडेंसी के अधीन बम्बई प्रेसिडेंसी और मद्रास प्रेसिडेंसी को क्या कर दिया गया, इसको मर्ज कर दिया गया, मीन्स जोड़ दिया गया है। ठीक है, जो अभी बम्बई प्रेसिडेंसी और मद्रास प्रेसिडेंसी ये सब अलग थी, अब क्या कर दिया गया है, ये सब इनको एक साथ कर दिया गया है। ठीक है, और देखिए इसमें गवर्नर जनरल की सहायता के लिए चार सदस्यीय कार्यकारी परिषद, जिसमें कौन कौन से, George Monson, Philip Francis, John Clavering, Richard Barbell. ठीक है, आप ये जरूर ध्यान रखिएगा कि कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी। ठीक है, और देखिए कुछ और देखते हैं उच्चतम न्यायालय का संक्षिप्त परिचय। देखिए सत्रह सौ अगर पूछे किस अद, आ, किस एक्ट के थ्रू की गई थी तो आप बताएंगे रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर में। अगर पूछे कब की गई है तो सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में की गई थी। कहाँ पे की गई थी? कलकत्ता में की गई थी। ठीक है, कलकत्ता में की गई थी। अब देखिए भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस एक अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस को दिल्ली में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई है। दिल्ली में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई है। जो आधुनिक, जो इस समय सुप्रीम कोर्ट का जो उद्घाटन है ये कब किया गया है? अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ पचास को दिल्ली में इसका उद्घाटन किया गया है। मीन्स आप याद रखिएगा उन्नीस सौ पचास में इसका उद्घाटन किया गया है सुप्रीम कोर्ट, जो आज हम लोग देख रहे हैं। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट हमने क्या देखा था, पिट्स इंडिया एक्ट उन्नीस सत्रह सौ चौरासी। क्या आपको पता है कि पिट्स इंडिया एक्ट क्यों आया है? देखिए जो हमारी खामियां रह गई थी रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर में, उसी खामियों को दूर करने के लिए पिट्स इंडिया एक्ट आया था। ये एक्ट विलियम पिट के नाम पर पड़ा, जो उस समय तत्कालीन ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे। ठीक है, ओके। देखिए इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसमें क्या किया गया था, इसमें कंपनी के राजनीतिक और व्यापारिक कार्यों का पृथक कर दिया गया था। मीन्स कहने का मतलब ये है कि कंपनी के राजनीतिक कार्यों के लिए हमने बोर्ड ऑफ क्या है, बोर्ड बोर्ड ऑफ डायरेक्टर किया गया था, ये व्यापारिक कार्यों के लिए, और राजनीतिक कार्यों के लिए बोर्ड ऑफ कंट्रोल नियुक्त किया गया था। ठीक है, याद रखिए क्या है, जो राजनीतिक कार्यों के लिए बोर्ड ऑफ कंट्रोल कहने का मतलब है कि नियंत्रण बोर्ड के नाम से नया निकाय गठन किया गया था, वही व्यापारिक कार्य के लिए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का गठन किया गया था। मतलब है निदेशक मंडल को अधीक्षण की अनुमति दी गई थी। ठीक है, ओके, तो इसमें आप याद रखिएगा कि राजनीतिक मामले और व्यापारिक मामले को अलग कर दिया गया है। ठीक है, और क्या है, कंपनी के मामले में सरकारी नियंत्रण में वृद्धि हुई है। ठीक है, ओके।
अब आइए नेक्स्ट, देखिए जो मैंने बताया है रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, ये इंपॉर्टेंट है, और ब्रिटिश इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी, ये भी आप ध्यान रखिएगा। ये बस आप इसको पढ़ लीजिए। चार्टर एक्ट सत्रह सौ छियासी, इसमें क्या किया गया है, गवर्नर जनरल को विशेष परिस्थितियों में अपने परिषद के निर्णयों को रद्द करने का अधिकार प्रदान है या लागू करने का भी अधिकार प्रदान है, ठीक है। विशेष परिस्थितियों में ये रद्द कर सकते हैं और अपने निर्णयों को ये लागू भी कर सकते हैं, ठीक है, बट इतना आपको ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। अब ये इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह में देखिए इसमें क्या हुआ था, मिशनरियों को, मिशनरियों को प्रचार प्रसार के लिए अनुमति दे दी गई थी भारत में, ठीक है। और क्या इसमें प्रथम बार शिक्षा पर, प्रथम बार शिक्षा पे एक लाख रुपए खर्च करने का प्रावधान किया गया है, ठीक है। और क्या इसमें किया गया था, एक और महत्वपूर्ण चीजें हैं, कंपनी के व्यापारिक एक अधिकार को समाप्त कर दिया गया, लेकिन चाय यानी टी के साथ एंड चाइना के साथ व्यापार करने का एक अधिकार जारी रहा, ठीक है। ये, ये कब खत्म होता है, जब अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट आता है, ठीक है, बीस साल बाद। तो देखिए इसमें तीनों पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ब्रिटिश मिशनरियों को भारत में कार्य करने की अनुमति दी गई, प्रथम बार शिक्षा पर प्रतिवर्ष एक लाख रुपए खर्च करने का प्रावधान किया गया, कंपनी के भारतीय व्यापारिक एक अधिकार को समाप्त कर दिया गया, लेकिन चाय के व्यापार एवं और चाइना के साथ व्यापारिक एक अधिकार पूर्ववत जारी रहे, ठीक है, याद रखिएगा। अब आइए नेक्स्ट, चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस का, चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस में देखिए अभी मैंने शायद, अ, गलती से बोल दिया होगा कि ये कब खा-, अ, कब समाप्त होगा, कंपनी के एक अधिकार समाप्त, तो ये होगा अठारह सौ तैंतीस में ये समाप्त हो जाएगा, अठारह सौ तैंतीस में समाप्त हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि बीस साल अगर तेरह में अगर बीस जोड़ोगे अठारह सौ तैंतीस ही आएगा, ठीक है। अगर मैंने, क्योंकि क्या होता है कभी कभी कुछ बोलने में वर्ड गलत हो जाते हैं, तो आप इतना सीरियस मत लीजिएगा, ठीक है, अठारह सौ तैंतीस में, ठीक है, ओके। अब आइए चार्टर, चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस में देखिए इसमें क्या किया गया है, क्या भी बताया है कि कंपनी के व्यापारिक एक अधिकार अब पूर्णतः इसमें समाप्त हो जाएंगे। और एक चीज़ हुआ इसमें, जो बंगाल के गवर्नर जनरल थे अब इनको पूरे भारत के यानी इंडिया का गवर्नर जनरल बना दिया गया है। क्या बना दिया गया है, पूरे भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। तो प्रथम, अ, कौन है गवर्नर जनरल, तो प्रथम है लॉर्ड विलियम बेंटिंक। कौन है, विलियम बेंटिंक, याद रखिएगा कई बार पूछते हैं, ठीक है। और इसमें, इसमें प्रथम विधि आयोग भी गठित किया गया है, जिसको नियुक्त किया गया है मैकाले को, ठीक है, मैकाले की अध्यक्षता में प्रथम विधि आयोग गठित किया गया है, ठीक है। और क्या इसी, इसी एक्ट में भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया गया, ठीक है, यानी कुछ हिस्सा वो ले सकते हैं। और इसमें क्या है, गवर्नर जनरल की परिषद में एक कानूनी सदस्य, चौथा सदस्य शामिल है। कौन है, कौन शामिल है बताइए, इसका चौथा सदस्य कौन शामिल है बताइएगा इसको, ठीक है, अभी मैंने बताया है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट देखेंगे चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन। देखिए इसके जो प्र-, प्रमुख प्रावधान है इसमें क्या है, इसमें क्या किया गया है, इसमें कार्यपालिका, इसमें क्या किया गया है, कार्यपालिका एवं विधायी संबंधी शक्तियों का इसमें अलग कर दिया गया है। जो कार्यपालिका और विधायी और विधायिका संबंधी शक्तियां का है वो इसमें क्या कर दिया गया, पृथक्करण कर दिया गया, यानी अलग कर दिया गया है। और क्या इसमें किया गया है, सिविल सेवकों की भर्ती के लिए खुली प्रतियोगिता का आरंभ कर दिया गया। पहले क्या होता था, सिविल सेवा की परीक्षा देने के लिए जो आप बोल रहे हैं I S P S, ये सब कहाँ दिए जाते थे, हैं? कहाँ दिए जाते थे ये हमारे, हैं? लंदन में। लेकिन अब क्या हुआ, इस चार्टर एक्ट के आने पे आप इंडिया में भी, हैं, इस, दे सकते थे एग्जाम, ठीक है। ओके, देखिए क्या है, विधि निर्माण हेतु पहली बार भारतीय केंद्रीय विधान परिषद की स्थापना की गई है। क्या है, विधि निर्माण के लिए पहली बार भारतीय केंद्रीय निर्माण परिषद की विधान परिषद की स्थापना की गई है, ठीक है। कहने का मतलब है कि विधान परिषद की स्थापना की गई है, ठीक है। और क्या, सिविल सेवकों की भर्ती एवं चयन हेतु खुली प्रतियोगिता का शुभारंभ किया गया है और डायरेक्टरों की संख्या घटाकर 24 से 18 कर दी है, जिनमें से 6 सम्राट द्वारा मनोनीत किए गए हैं। और हमने क्या बताया था, कार्यपालिका एवं विधायिका संबंधी शक्तियों का पृथक्करण किया गया है, ठीक है। ओके, अब आइए नेक्स्ट देखिए क्या है। नेक्स्ट, द्वितीय ब्रिटिश ताज के शासनाधीन पारित अधिनियम कौन कौन से हैं, ठीक है। यानी कि अब हम देखेंगे ब्रिटिश ताज के शासनाधीन पारित अधिनियम, ठीक है। सेकंड क्या देखेंगे, ब्रिटिश ताज के शासनाधीन पारित अधिनियम। पहला हम देखेंगे भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन का, ठीक है। इसके जो प्रमुख प्रावधान है, क्या है इसके प्रमुख प्रावधान है, देखिए कौन कौन से प्रमुख प्रावधान है। देखिए भारतीय शास-, भारतीय प्रशासन का नियंत्रण, भारतीय प्रशासन का नियंत्रण मीन्स क्या है, कंपनी से छीनकर अब ये ब्रिटिश, ब्रिटिश क्राउन को दे दिया गया है, ठीक है। और क्या, भारत राज सचिव, भारत राज सचिव मतलब इसमें क्या कर दिया गया है, जो हमारे दो, जो दोनों कंट्रोल थे, board of director and board of control, दोनों के समस्त अधिकार भारत राज सचिव को प्रदान कर दिए गए, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, भारत के गवर्नर जनरल का नया नाम वायसराय बोला गया है। प्रथम वायसराय कौन है, कैनिंग है, याद रखना, ठीक है। भारत में ब्रिटिश क्राउन ताज का प्रत्यक्ष प्रतिनिधि होता था, भारत में ब्रिटिश क्राउन ताज का प्रत्यक्ष प्रतिनिधि होता था। मीन्स बस इतना ध्यान रखिए अठारह सौ अट्ठावन में कि भारत के गवर्नर जनरल का नया नाम वायसराय कह दिया गया और प्रथम कौन है, वायसराय कैनिंग है। और भारत, भारत राज सचिव, board of director and board of control दोनों के समस्त अधिकारों को भारत राज सचिव को प्रदान कर दिया गया, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ। देखिए अठारह सौ इकसठ, इसमें सबसे पहले ये याद रखिएगा अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई किसको, वायसराय को, याद रखिएगा क्वेश्चन इससे बना हुआ है, ठीक है। और क्या किया गया है, राज्य विधान परिषदों का गठन किया गया है। मद्रास प्रेसिडेंसी और बंबई प्रेसिडेंसियों को विधायी शक्तियां देकर विकेंद्रीकरण की शुरुआत की गई है। मीन्स वहां पे जो मर्ज कर दिया गया था रेगुलेटिंग एक्ट के तहत, अब इसको क्या कर दिया गया है, अलग कर दिया गया है, ठीक है। और क्या किया गया है, वायसराय को कार्यकारी परिषद में भारतीयों को गैर सरकारी सदस्यों के रूप में मनोनीत करने का भी अधिकार दे दिया गया है और विभागीय प्रणाली, पोर्टफोलियो प्रणालियों को भी मान्यता दे दी गई है। अब बस इतना याद रखिएगा कि भारत परिषद अधिनियम उन्नीस अठारह सौ इकसठ में अध्यादेश जारी करने की शक्ति वायसराय को दे दी गई है और राज्य विधान परिषदों का गठन भी कर दिया गया और मद्रास और बम्बई प्रेसिडेंसियों को विधायी शक्तियों को देकर विकेंद्रीकरण की शुरुआत कर दी गई। ये याद रखिएगा, इससे क्वेश्चन बने हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे का। भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के इसके जो प्रमुख प्रावधान है हमारे, कौन कौन से प्रावधान, देखिए जो इंपॉर्टेंट होगा मैं आपको बता दूंगी। और हाँ, मैं कई बार इसलिए रिपीट करती हूँ ताकि आपको यहीं पे ही हंड्रेड परसेंट याद हो जाए, क्योंकि मेरा टारगेट है आप ये लेक्चर देखने के बाद सिर्फ रिवीजन करिए, दोबारा आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए तो कुछ भी आपको पढ़ना ना पड़े, ठीक है। तो इसमें क्या है, इसके प्रमुख प्रावधान क्या क्या है, देखिए क्या है इसमें। देखिए पहले याद रखिए, बजट पर अपने विचार प्रकट करने का अधिकार दे दिया गया है। क्या है, केंद्रीय विधान परिषद के भारतीय सदस्यों को बजट पर विचार प्रकट करने का अधिकार प्रदान कर दिया गया है। और क्या कर दिया गया है, पूरक प्रश्न पूछने तथा मतदान का अधिकार नहीं था, ठीक है। लेकिन हाँ, सार्वजनिक हित के मामले में केंद्रीय विधान परिषद के भारतीय सदस्यों को छह दिन की पूर्व सूचना देकर प्रश्न पूछने का अधिकार प्रदान किया गया है। मीन्स आप छः दिन पहले सूचना दे सकते हैं, ठीक है, वो भी किस मामले के लिए प्रश्न पूछने के लिए, सार्वजनिक हित के मामले के लिए। और इसमें क्या किया गया, सीमित अर्थों में निर्वाचन पद्धति का इसमें आरंभ किया गया है, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं भारत परिषद अधिनियम 1919 के। अब देखिए ये भी इंपॉर्टेंट है, इसके प्रमुख प्रावधान क्या अभी हमने बताया था। सबसे पहले इसमें आप ये याद रखिएगा, सर्वप्रथम सांप्रदायिक निर्वाचन, निर्वाचन में जिसमें बोला जाता है पृथक निर्वाचन के अंतर्गत मुसलमानों को शामिल किया गया है। और क्या किया गया है, इसके तहत वायसराय की कार्यकारी परिषद में सर्वप्रथम किसी भारतीय को शामिल किया गया। कौन भारतीय थे? सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा को, ठीक है। ये याद रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। और क्या है, परिषदों के, परिषद के सदस्यों को बजट एवं लोकहित के विषयों की विवेचना करने, प्रस्ताव लाने, पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार दिया गया है। अब नेक्स्ट क्या है, देखिए इसमें कुछ कथन है जो कि थोड़ा सा पूछ लिए जाते हैं एग्जाम की दृष्टि से। जो गांधी जी का कथन है क्या है, इस एक्ट ने हमारा सर्वनाश कर दिया गया। गांधी जी ने कहा अगर ये एक्ट आया है 1909 का, ये एक्ट हमारा सर्वनाश कर दिया गया। जो रैमजे मैकडॉनल्ड ने ये क्या कहा है, ये सुधार प्रजातंत्रवाद और नौकरशाही के मध्य एक अधूरा और अल्पकालीन समझौता है, ठीक है। ये किसने कहा था, मैकडॉनल्ड ने, ठीक है। अब नेक्स्ट आइए भारत शासन अधिनियम 1919। देखिए इसके जो प्रमुख प्रावधान है, देखिए इसमें जो प्रांतीय विषयों का आरक्षित कर दिया गया है और कुछ हस्तांतरित कर दिया गया, मीन्स दो में ये विभाजन हो गया है, ठीक है। कहने का मतलब है कुछ हमारे जो सब्जेक्ट हैं, जो विषय हैं, वो हमारे रिजर्व कर दिए गए हैं और कुछ ये ट्रांसफर कर दिए गए हैं। रिजर्व मीन्स है, रिजर्व कौन कौन से, जैसे हो गया हमारे लॉ और ऑर्डर मेंटेन करना, ठीक है, रिन्यू, लैंड रिन्यू वसूली करना, और हस्तांतरित है जैसे, जैसे एजुकेशन पे कुछ बनाना, ठीक है। तो ये सब हमारे क्या हो गए, हस्तांतरित। मीन्स कहने का मतलब है ये सब हमारे ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट हैं, हैं जैसे इंडस्ट्री है, एजुकेशन है, हेल्थ है, ये सब ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट है, ठीक है। कभी कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि आरक्षित विषय कौन से, हस्तांतरित विषय कौन से, ठीक है। और क्या की गई इसमें, प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली लागू की गई। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि किस एक्ट के तहत प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली आरंभ किया गया है, ठीक है। और है सांप्रदायिक आधार पर निर्वाचन प्रणाली का विस्तार सिखों, भारतीय ईसाइयों, आंग्ल भारतीयों तथा यूरोपियों के लिए भी लागू कर दिया गया एवं प्रत्यक्ष निर्वाचन का भी इसमें प्रावधान कर दिया गया। अब केंद्र में द्विसदनीय विधायिका भी क्या कर दी गई है, प्रारंभ कर दी गई। क्या कर दी गई है, केंद्र में द्विसदनीय विधायिका। इस अधिनियम में पहली बार उत्तरदायी शासन शब्द का प्रयोग किया गया। इस अधिनियम में पहली बार उत्तरदायी शासन का शासन शब्द प्रयोग किया गया। अब नेक्स्ट देखिए भारत शासन अधिनियम 1935, इसके प्रमुख प्रावधान क्या है, इसका जो गठन है संघीय लोक सेवा आयोग द्वारा इसमें जो गठन है, ठीक है, जो इसके प्रमुख गठन क्या है, और अखिल भारतीय संघ की भी इसमें स्थापना की गई है। जो इसका द्वैत शासन था, जो था अभी प्रांतों में हमारा क्या था, ये प्रांतों से समाप्त था, जो भी प्रांतों में लागू था अब प्रांतों से समाप्त कर दिया गया, अब ये केंद्र में लागू हो गया। स्वायत्तता अब किसकी है, प्रांतों को। उत्तरदायी शासन जिसको स्वशासन बोलते हैं प्रांतों को दे दिया गया और दोहरे शासन के आधार पर इसको किया गया है, ठीक है। अब देखिए और इसके प्रमुख प्रावधान क्या उन्नीस सौ पैंतीस मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
इसका क्या है, इसका जो विस्तार है सांप्रदायिक तथा वर्गीय मतदाता मंडलों का, इसका जो महत्व है भारत के वर्तमान संवैधानिक ढांचा का आधार स्रोत बना काफ़ी हद तक, ठीक है, संवैधानिक ढांचों के आधार स्रोत बना। द्विसदनीय केंद्रीय विधान मंडल, शक्तियों का विभाजन केंद्र एवं प्रांतों में किया गया। स्थापना जो की गई है फेडरल न्यायालय वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में क्रियान्वयन। जवाहरलाल नेहरू का जो कथन है, देखिए क्या कथन है, एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं, ठीक है, ये क्या बोला गया इसको, एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं, ठीक है, ठीक है, याद रखिएगा फेडरल न्यायालय की स्थापना की गई है उन्नीस सौ पैंतीस के पैंतीस के अधिनियम के तहत। और कब, कब ये, अ, कार्य में आया है, ये आया है उन्नीस सौ सैंतीस में, ठीक है। और गुलामी का अधिकार, ठीक है, दासता का आज्ञा पत्र, अनुदेश प्रपत्र अंतर्विष्ट, और क्या राज्य की नीति के निदेशक तत्व के रूप में ये समाविष्ट किए गए हैं भारत के संविधान में, ठीक है, भारत के संविधान में वर्ष उन्नीस सौ पचास में। और क्या देखिए नोट क्या है, नोट क्या है, कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन उन्नीस सौ छत्तीस में सर-, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस अस्वीकृत कर दी गई है, ठीक है, उन्नीस सौ पैंतीस इसमें अस्वीकृत कर दी गई है ये लखनऊ अधिवेशन में। कभी भी पूछ लिया गया था, पूछ लिया जाता है कब किया गया है, तो लखनऊ अधिवेशन उन्नीस सौ छत्तीस में भारत सरकार अधिनियम ये अस्वीकार कर दी गई। अब हम नेक्स्ट देखेंगे भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, ठीक है। अब इसमें क्या किया गया है, अविभाजित ब्रिटिश भारत का विभाजन कर भारत एवं पाकिस्तान दो स्वतंत्र अधिराज्यों की स्थापना की गई है, ठीक है। पहले क्या था, विभाजन नहीं था, अब इसको विभाजन करके भारत और पाकिस्तान बना दिया गया, ठीक है। अब ये कब हुआ है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय रियासतों पर ब्रिटिश संप्रभुता की समाप्ति की गई है। और हाँ, दोनों राज्यों से बोला गया है कि अपना संविधान, संविधान बना ले, यानी कि दोनों राज्यों को दो, दोनों अधिराज्यों को संविधान बनाने का अधिकार मिल गया है। दोनों अधिराज्य को ब्रिटिश राष्ट्रमंडल से अलग होने की स्वतंत्रता मिल गई है। फिर भारत का राज सचिव पद समाप्त कर दिया गया है, ठीक है। कब किया गया समाप्त, तो उन्नीस सौ सैंतालीस में, ठीक है। देखिए ये रहा आपका भारत का संवैधानिक विकास। थोड़ा सा हो सकता है आपको बोरिंग लगे, लेकिन कोई नहीं, आप इस लेक्चर को दो से तीन बार जरूर देख लेंगे तो आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। मैंने वो पॉइंट बताए हैं जो एग्जाम्स में क्वेश्चन बनते हैं, इससे आप जरूर इसे पढ़ के जाइएगा, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू। आज के लिए इतना ही करते हैं, नेक्स्ट मैं, अ, नेक्स्ट डे कंटिन्यू करूंगी। अगर अपने चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए, ठीक है। थैंक यू. और हाँ, अपना फीडबैक जरूर बताइए कि लेक्चर कैसा लगा, और कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करिएगा। Okay friends, thank you.